अच्छा ठीक है। जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है e shiksha with Saurabh YouTube channel पे। और मैं हम लोगों ने पिछली वाली क्लास में अर्थव्यवस्था से संबंधित बात करी थी। अब अर्थव्यवस्था इकोनॉमिक्स नहीं, जो पूर्व वैदिक काल में अर्थव्यवस्था थी कि वो क्या क्या करते थे, किसको बेचते थे, क्या खाते थे, कौन सी कृषि करते थे, कितनी बार उल्लेख किया था, ये सारी चीज़ें। अब जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे व्यवसाय की, कि ये लोग व्यवसाय किसका करते थे। हम लोगों ने देखा था ये लोग मुख्य पेशा इनका था कि ये पशुपालन करते थे, कृषि करते थे, लेकिन व्यवसाय के संबंधित मतलब कि कुछ ऐसा काम करना जिससे कुछ आय हो, वो होता है मतलब कुछ व्यय करना, फिर व्यय करने के बाद कुछ आय होती है तो उसे कहते हैं व्यवसाय बोलते हैं। अब क्या व्यय करेंगे तो भाई उस समय पैसा तो था नहीं सोना लुटाने के लिए, लो लूटो हैं बारात में नाचो, वो वाली व्यवस्था थी नहीं। व्यवसाय वो व्यय क्या करते थे, मेहनत करते थे, मेहनत करने के बाद जो कुछ बनाते थे उसे वो बेचते थे, उससे जो आय होती थी वही व्यवसाय कहा जाता है। तो अब समझिएगा व्यवसाय, तो जो इस समय व्यवसाय होता था, देखिए इस समय पूर्व वैदिक काल में तीन चार व्यवसाय जो तो मुख्य थे और कुछ उसमें ज़्यादा महत्व के थे। जैसे समझिएगा व्यवसाय था एक स्वर्णकार, स्वर्णकार। अब देखिए जो स्वर्णकार होता था वो सोने से संबंधित काम करता था, धातुओं से संबंधित काम करता था, ठीक है, ठीक है। दूसरा एक होता था कुंभकार, जिसे हम कहते हैं बढ़ई बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बढ़ई। तो ये जो बढ़ई था उस समय मतलब ऋग वैदिक काल में या वैदिक काल में या पूर्व वैदिक काल में जो बढ़ई होता था ये सबसे महत्वपूर्ण व्यवसाय माना जाता था और ये रथ बनाते थे। तो ये पूछा गया था कि उस समय रथ बनाता कौन था, ठीक है, चाहे कैसा भी रथ, क्योंकि नहीं पता था कि कैसे गढ़ा जाता है, कैसे गोला किया जाएगा, कहाँ छेद किया जाएगा, कहाँ क्या कसा जाएगा, ये इन्हें अच्छे से पता होता। आज भी वही इन्हीं यही सब काम करते हैं ये लोग। तो जो बढ़ई होता था वो सबसे महत्वपूर्ण व्यवसाय था और यही लोग रथ बनाने का काम करते थे। आपने सुना होगा इतना ड्रामा हुआ था, रथ कैसे बनता था, आपने देखा होगा, महाभारत देखिएगा समझ में आएगा। तो बढ़ई जो करते थे वो रथ का। देखिए एक होता था कुंभकार, कुंभकार ये लोग थे, लेकिन इन लोगों का जो व्यवसाय था वो थोड़ा कम था, न्यूनतम स्तर पे था, इसलिए बहुत ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। तो कुंभकार हो गया। कुंभकार के साथ जुल्हा एक होते थे, आपने सुना होगा जुल्हा लोग क्या करते थे। कुंभकार के बाद जुल्हा हो गया, जुल्हा के बाद चर्मकार, जो चर्मकार। अब समझिएगा जो कुंभकार होते थे वो मिट्टी का बर्तन बनाने का काम करते थे, जिसे हम कुम्हार बोलते हैं ना, प्रजापति लोग, जो लोग वो भरुका और गगरी, सुराही ये सब चीज़ें पे काम करते हैं, वो होते थे कुंभकार। जुल्हा होता था, जुल्हे लोग वो होते थे जो जैसे आपने देखा होगा गांव में जब गेहूं की सफाई की जाती है तो वो बनाने का काम करते हैं, या फिर एक बोलते हैं दौरी, दौरी बनाने बनाने का काम ये लोग जुल्हा लोग करते हैं, वो बांस का काट उठ के बनाते हैं अपने तरीके से। और एक होते चर्म, जो चमड़े से संबंधित काम करते थे वो होते थे चर्मकार। लेकिन इन चारों पांचों में सबसे जो मुख्य महत्वपूर्ण होता था, मुख्य होता था, वो होता था बढ़ई, जो रथ बनाने का काम करता था। तो एक बार पूछा गया था कि रथ बनाने का काम कौन करता है, तो आपको ध्यान रखना रथ बनाने का काम बढ़ई करता है, ठीक है। तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं, तो ये चीज़ें हो गई होंगी। अब चलिए देखिए आगे बात करेंगे कुछ अयस्कों की, और फिर कंटिन्यू रखेंगे, टेंशन मत लीजिएगा। लेकिन हाँ एक चीज़ बताइएगा, अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करिएगा, ज़रूर शेयर करिएगा, अपने दोस्तों को बताइएगा, अपने हितैषियों को बताइएगा कि हाँ एक बार करके देखिए क्लास, मज़ा आएगा, पक्की बात है। और जितना इतना कंटेंट दे देंगे कि एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बनेगा, भौकाल नहीं है, ये रियलिटी है, ठीक है। चलिए देखिएगा, तो ये हो गया। अब हम कुछ धातु की बात करते हैं। तो ये लोग धातु भी यूज करते थे। अब क्या क्या यूज करते थे समझिएगा। ये लोग धातु यूज करते थे, ठीक है। अब जो ये लोग धातु यूज करते थे उसे अयस शब्द का प्रयोग किया, मतलब ये धातु को धातु नहीं बोलते थे, इसी धातु को ये लोग बोलते थे अयस। क्या बोलते थे? अयस, ठीक है। धातु को ये लोग क्या बोलते थे? धातु को ये लोग अयस बोलते थे, मतलब धातु शब्द के लिए अयस शब्द का प्रयोग करते थे। अब जब अयस शब्द का प्रयोग करते थे तो एक धातु आती थी सोना, मतलब स्वर्ण। अब क्या करते थे, इस स्वर्ण को ये लोग कुछ स्वर्ण नहीं सोना नहीं बोलते थे सब, ये इसको बोलते थे निष्क, निष्क। और इसी से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, पता है सोना को स्वर्ण बोलेगा सब लड़का कर लेंगे, तो अरे बहुत आसान पूछा, इसलिए कहता अच्छा रुको तुम इतना तेज बन रहे हो ना, तुम्हें बताते हैं। स्वर्ण को निष्क लिख दिया, अब बच्चा का खाया अरे राम रे ये क्या हो गया, मतलब स्वर्ण का निष्क मतलब कैसे हो गया। अगर पढ़े रहेंगे तो कर लेंगे, नहीं तो बैठ के गाना गाएंगे एग्जाम हॉल में, ठीक है। तो ये लोग स्वर्ण को निष्क कहते थे या उसके लिए निष्क शब्द का प्रयोग करते थे। अब क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया ये समझिएगा। ये कहा जाता है कि जो ये निष्क है ये आभूषण होता था, किससे किससे बना हुआ होता था? सोने से बना हुआ एक आभूषण होता था। और ये पूछा गया था कि ये निष्क पहना कहाँ जाता है। अब और ड्रामा भाई, ये तो पहले से ये नहीं पता है कि सोनमा खातिर निष्क यूज करते थे। अब ये पूछ दिया हमसे कि पहना कहाँ जाता है, लो एक और बाउंडर हो गया। अब समझिएगा, जो ये निष्क, इससे जो आभूषण बनता था सोने से निष्क, इसको गले में पहना जाता था। गले में पहनने वाला, जो ये गर्दन में ना ये पहनती हैं लेडीजें, वही वाला गले में पहनने वाला जो आभूषण होता था निष्क कहते थे। ये सोने का बना होता था। तो सोने के जो आभूषण बनता था निष्क, या सोने के लिए शब्द यूज किया जाता निष्क, और इससे बने हुए आभूषण को वो लोग कहाँ पहनते थे? गले में पहनते थे। अब हमने सिर्फ गले लिखा तो सिर्फ गले का मतलब आप पूरा लिखेंगे गले में पहनते थे। तो देखिएगा स्वर्ण निष्क गले में पहनते थे। अच्छा, कभी कभी जैसे इसके पहले हमने बात करी थी कि ये लोग विनिमय के लिए गाय का यूज़ करते थे कि ऐसा करो, ये छोटकी बछिया लेकर आओ और इसको ऐसा करो आप ले जाओ और वहाँ से दो उठा लाना।
बछिया, ठीक है, मतलब गाय, अरे वही गाय का जो लुल्लू पुंजू मुन्नू बच्चा होता है उसे बछिया बोलते हैं, ठीक है। तो अब ये कभी-कभी इसी निष्क का प्रयोग विनिमय के माध्यम में करते हैं। तो एक बार क्वेश्चन पे ऑप्शन में गायब कर दिया गाय, अब दिमाग खराब बच्चों का, अरे ससुरा ये तो गेम खेल गया कि हम तो विनिमय विनिमय मतलब गाय आती थे कि बस गाय से गाय से ही विनिमय होता था। तो निष्क से भी आ, ये निष्क जो होता था विनिमय के माध्यम में प्रयोग किया जाता था। तो आप लिखेंगे इसे, निष्क को विनिमय के माध्यम के रूप में रूप में प्रयोग किया जाता था, ठीक है। तो निष्क से दो क्वेश्चन क्या क्या बना है, ये किस धातु के लिए यूज किया जाता था, सोना के लिए या स्वर्ण के लिए यूज किया जाता था। तो निष्क से बना जो आभूषण बनता था उसे पहनते कहाँ थे, गटई में, गले में पहनते थे। और कभी-कभी जब ऑप्शन में गाय ना होगा तो ये पूछेगा कि पूर्व vaidik_kal में कि बताओ विनिमय के लिए, लेन देन के लिए किसका प्रयोग करते थे, तो निष्क का ही प्रयोग किया जाता था। एकदम क्लियर एंड कट, ठीक है। चलिए ठीक है, अगर इतनी चीज़ें क्लियर हो गई, देखिए विनिमय का मतलब आप समझते हो क्या होता है, अभी कितना बार बताए हैं कि विनिमय का मतलब ये होता है कि अपनी एक चीज़ हमें दो, उसके बदले में कोई चीज़ ले लो, अदला बदली को विनिमय कहा जाता है। बात खत्म हो जाती है। सर पकड़ के बैठा हजूर का, मेरे विनिमय का मतलब क्या होता है, गधा कहीं का। तो देखो विनिमय का मतलब होता है कि किसी चीज़ का अदला बदली करना, सीधी सीधी बात है, विनिमय का मतलब अदला बदली करना, ठीक है। देखिए तो यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे, धातु के लिए अयस्क शब्द का प्रयोग करते थे, और जो उसमें धातु होती थी सोना, उसके लिए निष्क का प्रयोग करते थे, और निष्क से बने हुए आभूषण को वो कहाँ पहनते थे, गले में पहनते थे। और जो निष्क को कभी कभी वो विनिमय में यूज करते हैं, अगर ऑप्शन में गाय नहीं है तो आप चले जाएंगे निष्क पे, एकदम क्लियर कट। चलिए अब क्या हुआ, जब इतनी चीज़ें, जब पशुपालन होगा, जैसे अभी ये हो गया, तो ये लोग व्यवसाय में पशुपालन भी करते थे कि नहीं करते थे? हाँ करते थे, ठीक है। देखिए अगर ये पशुपालन कर रहे हैं तो एक चीज़ बताइएगा, जब ढेर का गोरू हो जाएंगे तो क्या करेंगे, ऐसे बढ़ाते जाएंगे, हाँ ऐसा तो नहीं करेंगे ना। तो ये लोग क्या करते थे, बेचने का काम करते थे। भाई ठीक है लेके जाओ, अदला बदली के लिए ठीक है, लेकिन कभी-कभी कुछ वर्ग होता था व्यापारी, जो पशुपालन में एक होता था व्यापारी, आपने आप लोगों के समय में भी होता होगा व्यापारी, व्यापारी जिसे उस समय के लोग पड़ी कहते थे। क्या कहते थे, मणि कहा जाता था। मतलब इन व्यापारियों के लिए, व्यापारी नहीं बोलते थे, इन व्यापारियों को क्या नाम देते थे, पणी कहा जाता था।
अब समझिए, पणी का काम क्या होता था, व्यापारी है तो भाई जाहिर सी बात है ये क्या करेगा, पशुओं को एक चीज़, ये बहुत चुट्टा थे सब, ये व्यापारियाँ बहुत सब चुट्टा थे। चुट्टा का मतलब ऐसा था कि समझ लीजिए कोई ऐसा अमीर व्यक्ति है जिसने खूब पशुपालन किया हुआ है, ठीक है, वो बेचारा अपना खिला पिला के सब कर रहा है। अब ये क्या करते थे कि ये जाते थे चुरा ले जाते थे सब। अगर भाई एक चीज़ बताओ, उस समय तो ऐसा था नहीं, घर तो नहीं था ना उनके पास, कैसे ले जाके खूब बांध, खूब बड़ा का बयाला बना दिए, घुसा के बंद कर दिए, गेट में ताला मार दिए, कोई नहीं लेके जा पाएगा। भाई उस समय यही होता था कि जहाँ अपना डंडा कुंडी लगाए उसी में अपना बैठा दिए, और जो चोरबा होते थे रतिया मारते थे चुरा ले जाते थे। तो ये जो पड़ी होते थे या व्यापारी होते थे ये ससुरा चुरा ले जाते थे सब पशुअन को। तो ये जो पड़ी होते थे कभी कभी ये पशुओं को चुराने का भी काम करते थे। ये पड़ी क्या करते थे समझिएगा, ये क्या करते थे, पशुओं को चुराने का भी काम करते थे, चुराने का काम करते थे, ठीक है। तो पड़ी पशुओं को चुराने का भी काम करते थे, सब बहुत चोटा थे सब, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर ये पशु को चुराने का काम करेंगे तो बचाइए एक जगह बैठ के चुराएंगे, यहाँ से चुराया तो ऊद भगे, वहाँ से चुराया तो वहाँ भगे, मतलब एक जगह रहना ही नहीं है। मतलब ये समझ लीजिए कि व्यापार के लिए दूर दूर जाने का व्यक्ति ये काम करते थे, जो व्यापारी होते थे व्यापार के लिए। अच्छा चलिए, तो ठीक हो गया, व्यापारी पड़ी कहा जाता था, पशुओं को चुराने का काम करते थे और व्यापार के लिए, व्यवसाय के लिए दूर दूर घूमते रहते थे। बात खत्म हो गई, आपको बस इतना रखना है, व्यापारी के लिए पड़ी का यूज किया गया। दूसरी चीज़ अब समझिएगा, जब व्यापारी के लिए यूज करते थे तो उस समय एक वर्ग होता था जिसे कहते थे वेकनाट। क्या नाम देते थे, वेकनाट। अब क्या सर जी वेकनाट का है, है व्यापारी तो समझ आ गया पड़ी होता है, तो ये बेकनाट का है, तो समझिएगा बेकनाट का होता था। इसे बोलते हैं सूदखोरी, सूदखोरी। अब कहेंगे सर ये सूदखोरी का होती है, ये तो और खतरनाक लग रहा है, बेकनाट तो जैसे अंग्रेजी जैसा लग रहा था, कुछ समझ में आ जाता, ये सूदखोरी का लिख दिए। सूदखोरी का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए हम अमीर हैं, हैं नहीं, कल्पना कीजिए है <laughs> तो जैसे हम अमीर, हमारे पास बहुत पैसा था, हमारे पास कोई आया कि भैया हमें दो चार लाख रुपया दे दो, ज़्यादा हो गया यार, औकात से बाहर हो गया, कम पे आओ, हाँ दो चार सौ रुपया दे दो, ठीक है, दो चार सौ रुपया हमको ले, अच्छा ठीक है दो चार सौ ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा करना जब वापस करना दो दिन बाद तो हमें इसमें सौ रुपया ऐड करके दे देना। मतलब सूद लेने का जो काम करते थे, मतलब पैसा देना और पैसे के मतलब कुछ देना उसके बदले में जो सूद लेना, वो होता था सूदखोरी। तो ये बेकनाट जो होते थे वो सूदखोरी का काम करते थे, मतलब एक समझ लीजिए कि ब्याज पे ऋण देते थे। क्या करते थे ये सूदखोरी बेकनाट, क्या करते थे ये लोग, ब्याज पे ऋण देते थे, ये लोग ब्याज पे क्या देते थे, ऋण देते थे। तो मेरे हिसाब से ये चीज़ें भी क्लियर हो गई होंगी। एक बार मैं उसको पूरा रिवाइज करता हूँ, फिर आगे चलेंगे। देखिए ये लोग धातु का यूज करते थे, अयस जिसे बोलते थे, और स्वर्ण के लिए निष्क, निष्क गले में पहने जाने वाला वो था, मेहरारू सब पहनती थी, और जो निष्क होता था वो विनिमय के माध्यम में यूज किया जाता था। दूसरी ये पशुपालन होता था, इस पशुपालन में व्यापारी होता था जो जिसे पड़ी कहा जाता। पड़ी कभी ये सब पशुओं को चुराने का काम करते थे, और पशुओं को चुराने के साथ साथ ये व्यापार के लिए दूर दूर घूमते रहते थे। बेगनाट होता था सूदखोरी, ये ब्याज पर ऋण देते थे। तो बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा एक चीज़ और बताऊं, जैसे यहाँ धातु अयस्क की बात की गई है, अयस्क की बात की गई है, शब्द का प्रयोग किया गया धातु के लिए। अब इस अयस्क में इन लोगों ने एक चीज़ खोजी थी, लोहा। लोहा की अगर पूछेगा कि खोज किसने किया था, ठीक है, जैसे अभी हम पीछे बताए थे कि इन लोगों को लोहा की जानकारी नहीं थी, पीछे वाले में जब पाषाण काल पढ़ा रहे थे तब लोहा की, लेकिन देखिए यहाँ पे देखिए लोहा की खोज हो चुकी है, अभी पता नहीं है कि क्या एग्जैक्ट क्या होता है, लेकिन अगर ये पूछा जाए कि लोहा को खोजा किसने था, तो लोहा की खोज किसने करी थी, आर्यों ने करी थी। ये ध्यान में रखना है, आर्यों ने लोहे की खोज करी थी। अभी यूज करेंगे ये उत्तर vaidik_काल में इसका लोहे का यूज करेंगे, इन्हें जानकारी होगी लोहा मतलब कुछ होता है सब, नहीं तो बहुत यही सोना होना पहले पा गए थे सब, लोहा पहले में। तो देखिएगा, तो ये सारी चीज़ें मेरे हिसाब से क्लियर होंगी, आगे चलेंगे, ठीक है। थोड़ा सा राजनीति में बतिया लें कि क्या कुछ करते थे, सबकी बेकामे बैठे हुए थे राजनीति। अब इनके हम राजनीतिक व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में? राजनीतिक व्यवस्था। अब समझिएगा, राजनीतिक व्यवस्था से कई बार क्वेश्चन पूछा गया। पहली बात हल्का मत लीजिएगा, ये वाली राजनीति नहीं है जो यहाँ होती है, सब यहाँ, यहाँ के नेता सब चुट्टा होते हैं, सब झूठ झूठ बोल के बेवकूफ़ बनाते रहते हैं, ठीक है। वहाँ की राजनीति थोड़ी अलग किस्म की थी, अब अलग कैसे थी उसको समझेंगे। देखिए जो वहाँ की राजनीति थी तो एकदम जैसे व्यवस्थित नहीं थी, पहली चीज़ समझिएगा, कोई भी एकदम स्पष्ट व्यवस्थित तरीके से राजनीति नहीं होती थी कि हाँ ये क्रम था, ये राजा रहेंगे, राजा के नीचे प्रजा, वो मंत्री रहेंगे, मंत्री के नीचे और कोई अधिकारी रहेगा, अधिकारी के नीचे आ, उसके व्यवसायी रहेंगे, उसके बाद आम जनता रहेगी, ऐसा कुछ नहीं था। थोड़ी व्यवस्थाएँ थीं। अब कैसे कैसे था ये समझिएगा। ये लोग क्या करते थे, जिस हिस्से पे रहते थे, भाई सब पशुपालन करते थे तो कितना बड़ा हिस्सा बनाएंगे आप खुद सोच लीजिए, लेकिन जिस हिस्से पे ये लोग रहते थे वहाँ पे इन लोगों ने एक प्रशासनिक इकाई बना रखी थी अपने लिए, थोड़ा आसान करने के लिए। जैसे अब समझिएगा कैसे कैसे होता था। जो कुल होता था इन लोगों का, कुल का मतलब परिवार, मतलब परिवार। अब समझिएगा अगर परिवार है तो ये तो अभी समाज का एकदम हिस्सा है ना भाई, परिवार परिवार मिलके समाज मिलेगा, एक परिवार दो परिवार चार पांच मिला के तो गांव बनता था। वैसे ही तो परिवार होता था, जो परिवार से बड़ी संस्था मतलब इस कुल से जो बड़ी संस्था होती थी उसे ग्राम बोला जाता था। क्या बोला जाता था? ग्राम। आज भी होता है गांव, गांव को ही ग्राम बोला जाता था। जो गांव का मुखिया होता था उसे ग्रामीण बोला जाता था। उसे क्या बोला जाता है? ग्रामीणी।
गांव का मुखिया जो होता था उसे ग्रामीणी बोला जाता था। अच्छा, गांव के बाद भी तो कुछ ना कुछ तो रहा होगा। हाँ, गांव के बाद होता था विष, मतलब कई गांवों को मिला के जो बनता था विष बनता था। तब पूछा जाएगा विष का जो मुखिया होता था उसे क्या कहते थे? विष को बोलते थे विषपति, विषपति, ठीक है। अब अच्छा, क्या सिर्फ यही ऊपर था? नहीं, इसके बाद भी एक होता था जिसे हम बोलते थे जन। जन, जन का जो मुखिया होता था ये इसे राजन बोलते थे। क्या बोलते थे? राजन या राजा, ठीक है। अब समझिएगा, खुद समझिएगा कि कई परिवार को मिला के एक गांव बना, तो इसका मतलब है जो परिवार होगा ये सबसे छोटी इकाई होगी, समाज की सबसे छोटी इकाई। लिखेंगे, क्या लिखेंगे? जो परिवार होता था ये सबसे छोटी इकाई थी, सबसे छोटी इकाई, ठीक है, सबसे छोटी इकाई थी परिवार। परि, परिवार से मतलब कुल से बड़ी थी गांव, और गांव से बड़ी थी विष। मतलब कई परिवार मिला के गांव बनता था, कई गांव मिला के विष बनता था, और कई विष मिला के जन बनता था। हमने बताया था कि जब दशहरा की युद्ध हुआ था उसमें पांच जन थे, सबको मिला के पंचजन बोला जाता था। एक और अकेला में था वो भरत कबीला, धूल चटा दिया था। तो देखिए, तो ग्रामीण हो गया, विषपति हो गया, जन और राजन हो गया, ठीक है। अब समझिएगा, अब और कुछ होता था क्या? हाँ, कुछ होता था। जो ये कुल होता था, परिवार होता था, तब पूछा, अगर पूछ दिया कि कुल का वो मुखिया कौन होगा, कुल का परिवार होता है, परिवार, परि, परिवार का मुखिया होगा ना, तो अगर परिवार का मुखिया होगा तो उसे कुछ बुलाते रहे होंगे। अब देखिए क्या बुलाते थे ये लोग। ये लोग परिवार के मुखिया को कुलप बुलाते थे। जो परिवार का मुखिया होता था, मतलब जैसे कुल का मुखिया, इसे बोलते थे कुलप, कुलप, ठीक है। तो ये कुलप, ये ग्रामीण, ये विषपति और ये राजन। अब समझिएगा राजन का मतलब, आइएगा राजन पे। जो ये राजा होता था या राजन होता था, ये पूरे कबीले की सुरक्षा देखता था कि कोनो के चोरी तो नहीं कर रहा, कोनो को मार पिटाई तो नहीं हो रही, कोनो को मेहरारू गुस्सिया तो नहीं गई, छोड़ के भाग तो नहीं रही, ये सब ये राजा करता था। अब जब ये राजा ये सब काम करेगा तो बोलेगा ना भैया हम फ्री का तो नहीं काम करेंगे, कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा आपको। बोले ठीक है भैया, क्या चाहिए तुम्हें? बोला ठीक है, हम टैक्स लेंगे। एक लोग का कपार खजवा रहे, टैक्स क्या होता है भाई, टैक्स क्या होता है? अंग्रेजी नहीं जानते हैं, बोलो हिंदी में टैक्स क्या होता है? बोला कि बलि लेंगे। हाँ, डरा कहीं कहीं बलि का मतलब मारोगे चढ़ाओगे नहीं? बोला नहीं, बलि का मतलब होता है कि आप लोग जो खुशी से हमें दे देंगे वो। अब समझिएगा, आते हैं राजन पे। राजन से कई क्वेश्चन पूछा गया है। अब से राजन से क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया समझिएगा। बात करेंगे राजन की। राजन का मतलब राजा। अब ये जो राजन होता था या राजा होता था, ये क्या करता था? उस पूरे जो जन होता था उनकी सुरक्षा का काम करता था। किसका काम करता था? मतलब कबीले की सुरक्षा का काम, कबीले की ये सुरक्षा भी करता था और इसका जो प्रशासन भी देखता था, प्रशासन भी, मतलब कबीले की सुरक्षा प्रशासन देखने का काम किसका था? राजा था। अब जब राजा इतना काम कर रहा है, ये सोचिएगा, इतना काम कर रहा है तो बोलेगा कि हमें टैक्स चाहिए कि नहीं चाहिए, तो ये सब काम करने के लिए एक एक टैक्स लेता था। अब इस टैक्स को क्या नाम दिया जाता था? इसे कहा जाता था बलि। आधा तो लोग सोच के घबरा जाएंगे, बलि का मतलब ये होता था मुर्गा चढ़ाया जाता है सर जी, जब जाते हैं शीतला माई तो हम बलि चढ़ाते हैं तो मुर्गा काटते हैं, तो टैक्स मतलब बलि। तो वो बलि का मतलब मुर्गा काटना नहीं होता है वहाँ। वहाँ बलि का मतलब ये होता था कि जो ये लोग जो टैक्स देते थे, मतलब जो भाई परिवार या समाज या गांव वाले या बिस्पति वाले ले जाके इन्हें देते थे, वो स्वैच्छिक था। मतलब आपको समझ में आया, जैसे होता है ना कि आप कोई काम करिए तो होता क्या है कि उसके बदले में कोई बोल दे, जैसे किसी की जान उन बचा लीजिए या फिर कोई बात अधिक कर लीजिए, तो बोलता है कि थैंक यू भैया, है बोलते हैं ना स्वेच्छा से। हम कहते हैं कि ऐसा हम तुम्हारा काम किया, बोलो थैंक यू बोल के जा, ऐसा तो नहीं कहते ना। हम क्या बोलते हैं, ऐसा ठीक है कर दिया तो अच्छी बात है। तो जो ये बलि होता था ये स्वैच्छिक होता था, मतलब खुद की इच्छा होता था, स्वैच्छिक, ठीक है, स्वैच्छिक होता था, मतलब खुद के आपको समझ में आए कि राजा को देना है तो देंगे, और अनिवार्य भी नहीं था, अनिवार्य नहीं था कि नहीं देना ही है, अनिवार्य नहीं था। अब समझिएगा, ये बलि होता था, टैक्स होता था, एक राजा लेता था सुरक्षा वुरक्षा करने के लिए। तो बलि जो है स्वैच्छिक होता था। स्वैच्छिक का मतलब ये समझ लीजिए कि आ, आपकी इच्छा है तो दीजिए, नहीं इच्छा है तो मत दीजिए, ठीक है। अच्छा, अब दिमाग में आएगा सर जी ये देते इच्छा, इच्छा का इच्छा मतलब क्या देंगे, तो उस समय भाई पैसा तो होता था ना, सोना वोना तो देंगे नहीं, और देंगे भी तो क्या क्या करेंगे। ये बोलते कि ऐसा करो, हम थोड़ा खा पी के टूट न जाए, इसलिए हमें लिए, हमारे लिए क्या लेके आओगे। बलि के रूप में क्या दिया जाता था, इन्हें दिया जाता था दूध, दही, अनाज, यही सब इन्हें दिया जाता था बलि के रूप में। रुपया पैसा नहीं दिया जाता था। इस समय टैक्स में रुपया दिया जाता है ना, तो वैसे ही उस समय टैक्स में रुपया नहीं दिया जाता था। उस समय क्या दिया जाता था, दूध, दही, अनाज, फल, फूल, पिज्ज़ा नहीं दिया जाता था। अरे गलत बोल, गलत नहीं बोलते, तो पिज्ज़ा नहीं दिया जाता था, दूध, दही और अनाज, ये चीज़ें दी जाती थी बलि के रूप में। किसको, राजन को। तो मेरे हिसाब से ये भी क्लियर होगा आपका, ठीक है। अगर ये आ, हो जाता है तो, लेकिन एक चीज़ अच्छा, ये लोग, ये लोग एक चीज़ अच्छी बना रखे थे, बोले कि राजा का मतलब राजा होगा, लेकिन ये ना है कि तुम आज राजा हो तो तुम्हारा बेटवा राजा होगा। बेहुदा आदमी है वो राजा नहीं बनेगा, अगर उसमें क्वालिटी है तो वो राजा बनेगा, नहीं था दूर, ये वाली बात होती थी, ये समझिएगा।
तो ये लोग राजा को ऐसा नहीं कि आनुवंशिक बना दिए थे। अगर हाँ सभी लोग की सहमति है कि ये राजा बनने लायक इंसान है, थोड़ा ठीक ठाक है, बात व्यवहार से भी और काम लायक है, तो राजा बनाते, नहीं तो राजा।